Good morning everyone. आज कर रहे हैं हम लोग Class-12 maths Nios का चैप्टर नंबर 20 Matrices, और आज हम कर रहे हैं इसकी एक्सरसाइज 20.5। तो पढ़ते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन है, आपको दो मैट्रिक्स दिए गए हैं ए और बी, और आपको कह रहा है आपको फाइंड करना है A B and B A. A B means आपको ए और बी मैट्रिक्स का मल्टीप्लिकेशन फाइंड करना है और B multiply by A matrix, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन फाइंड करना है which ever exist, जो भी इनमें से पॉसिबल हो, जो भी इनमें से एग्जिस्ट करता हो। ओके, तो शुरू करते हैं। ये क्वेश्चन बिल्कुल वैसा ही है जैसे हम फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन कर चुके थे, बिल्कुल वैसे ही क्वेश्चन है। तो सबसे पहले हम लोग फाइंड करेंगे ए बी। ए बी सबसे पहले ए मैट्रिक्स लिखेंगे। अच्छा, एक चीज़ और, मल्टीप्लिकेशन शुरू करने से पहले बच्चे हमें इसको चेक करना पड़ता है कि ये मल्टीप्लाई हो सकते हैं या नहीं। तो उसका तरीका क्या है, सबसे पहले आप इन दोनों का ऑर्डर लिखिए। ये हमने पहले लिख दिया, ये हमें पहले इसका ऑर्डर लिखना चाहिए था। ए का ऑर्डर लिखिए। ए का ऑर्डर है, इसमें कितनी रोज़ हैं, 2 रोज़ हैं, और कितने कॉलम हैं, केवल एक सिंगल कॉलम है। ओके, और इसमें कितनी रोज़ है, एक ही रो है, और कॉलम कितने हैं, 1 2 3, ये 3। तो ये बी का ऑर्डर है और ये ए का ऑर्डर है, दोनों को साथ में लिखिए। और जो अंदर के दोनों डिजिट्स हैं, ये भीतर वाले अंदर की साइड से जो दो डिजिट हैं, इनको मैच कीजिए। अगर ये एक जैसे आते हैं तो इनका मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है। तो पहले हमें ऐसे चेक करना होता है, उसके बाद मल्टीप्लाई करेंगे। ओके, यहाँ पर हमने इसको पहले लिख लिया, पर आप पहले इसको चेक करें। ओके, तो सबसे पहले आपने ए का ऑर्डर लिखना है जिसका मल्टीप्लिकेशन बोला है, जैसे ए बी बोला है तो पहले कौन आया है ए बी में, ए, तो पहले उसका ऑर्डर लिखेंगे, फिर बी आया है फिर उसका ऑर्डर लिखेंगे, फिर उन दोनों में जो अंदर वाली डिजिट है उनको मैच करेंगे। ये, ये जो डिजिट है बच्चे, ये पहले मैट्रिक्स का तो कॉलम है और ये दूसरे मैट्रिक्स का रो है। तो पहले मैट्रिक्स का कॉलम और दूसरे मैट्रिक्स का रो अगर आपस में मैच करते हैं, एक जैसे आते हैं, तभी मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है। ओके, अब ये हमने पॉसिबिलिटी चेक कर ली है, इसके बाद हम इसका मल्टीप्लाई करते हैं। कैसे करेंगे, इधर से चलते हैं ऐसे और इधर से चलते हैं ऐसे, समझ गए आप, इधर से रो और इधर से कॉलम। तो ये आ जाएगा A into X, A into X, ठीक है। फिर उसके बाद, इसके बाद ऐसे चलेंगे इसको फिर से, ये वा-, एक कॉलम में तो केवल एक ही एलिमेंट है, देखिए आप इस कॉलम में एक ही एलिमेंट है सिंगल, तो ये खत्म हो गया, पहला एलिमेंट बन गया। अब यहाँ पे दूसरा एलिमेंट बनाना है तो ये और फिर ये मल्टीप्लाई करेंगे, तो ए इंटू वाई। अब इसके, इसके साथ भी कोई और एलिमेंट नहीं है, ये भी खत्म हो गया। अब तीसरे वाले पे चलते हैं, ए इंटू जेड। ओके, अभी पूरी रो पहली वाली ये फिनिश हो चुकी है, यानी ये कंप्लीट हो चुकी है। इसके बाद सेकंड वाली रो के लिए चलेंगे, तो यहाँ से रो, यहाँ से कॉलम, बी इंटू एक्स।
B into Y and B into Z. Okay, बस अब इसको सॉल्व कर लेंगे, सिंप्लीफाई कर लेंगे जितना हो सकता है। ए इंटू एक्स हो जाएगा A X, A into Y हो जाएगा A Y, A into Z A Z, B X, B Y और बी जेड। ठीक है, इस मैट्रिक्स का ऑर्डर चेक कीजिए, इसमें दो तो रोज़ है और तीन कॉलम है, तो ये बना टू बाई थ्री का। और ये हमें यहाँ से भी मिल-, पता चल रहा है, देखिए टू बाई थ्री, ये जो लास्ट लास्ट की जो डिजिट है ये रिजल्टेंट मैट्रिक्स का ऑर्डर बताते हैं टू बाई थ्री का। ठीक है, चेक भी कर लिया आपने, बिल्कुल सही बन रहा है। तो ये हो गया इसका फर्स्ट, अ, जो हमें मल्टीप्लिकेशन करने के लिए कहा था, फाइंड ए बी और बी ए में, तो ए बी हमारा आ चुका है। अब हम करते हैं बी ए। तो उसके लिए पहले इनका मल्टीप्लिकेशन पॉसिबिलिटी चेक करेंगे। तो सबसे पहले बी का ऑर्डर लिखेंगे। बी का ऑर्डर कितना था, वन बाय थ्री, ठीक है, और ए का ऑर्डर क्या था, टू बाय वन। तो देखिए क्या ये डिजिट मैच कर रही है, नहीं कर रही है, तो इनका मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल ही नहीं है, बी ए का मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल नहीं है। तो हम कहेंगे B A is not possible. क्यों? Because row sorry column of matrix B is not equals to rows of matrix A. इसके कॉलम से इसका मैट्रिक्स मैच नहीं कर रहा है, इसकी वजह से बी ए पॉसिबल नहीं है। ठीक, तो ये हो गया क्वेश्चन थ्री हमारा कंप्लीट। अब करते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर। पढ़ते हैं क्वेश्चन फोर। आपको ए मैट्रिक्स दिया है, बी मैट्रिक्स दिया है और आपको फाइंड बी ए करना है और बोल रहा है डज ए बी एग्जिस्ट। तो पहले हम बी ए फाइंड कर लेते हैं, तो पहले इनकी पॉसिबिलिटी चेक करेंगे। बी ए, बी का ऑर्डर देखिए कितना है, टू रोज हैं और टू ही कॉलम्स हैं, टू बाई टू। ए का ऑर्डर चेक कीजिए, टू इसमें रोज हैं और सिंगल कॉलम है, तो row into column. Centre position में जो डिजिट है वो दोनों मैच कर रहे हैं, तो यानी बी ए पॉसिबल होगा। तो सबसे पहले मैट्रिक्स लिखेंगे बी देन ए, ठीक, मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ से रो यहाँ से column, two into minus one, okay, two into minus one, फिर zero into zero, zero into zero, अच्छा ये प्लस भी आएगा। इसके बाद इसको क्लोज कर देंगे, फिर ये वाली रो कंप्लीट हो चुकी है। देखिए इस वाली रो का इस वाले कॉलम के साथ जितना भी एलिमेंट आएगा इस पूरे कॉलम में, ये केवल एक टर्म बनेगा बच्चे, पहली वाली टर्म बनेगा। उसके बाद जो नेक्स्ट वाली टर्म है, जैसे हम यहाँ पे थे ना ये, जैसे इस मैट्रिक्स को देखो आप, तो ये सॉल्व करने पर केवल ये पोजीशन बनी है। इस पोजीशन को बनाने के लिए इसके पास एक रो और होनी चाहिए थी, वो है नहीं, तो केवल एक ही रो है। तो इसका मतलब है कि ये जो मल्टीप्लाई किया इसका इसके साथ, वो केवल एक ही एलिमेंट बना रहा है फर्स्ट पोजीशन का, समझे आप। इसमें कंफ्यूज नहीं होना है कि इसके बाद भी आना चाहिए था, नहीं आएगा जब तक दूसरी वाली रो नहीं होगी, दूसरा वाला कॉलम नहीं होगा इसके साथ, ठीक है। तो इस रो के साथ एक कॉलम बनाता है पहला एलिमेंट, इस रो के साथ दूसरा कॉलम बनाता है दूसरा एलिमेंट, समझे आप। अब देखिए पहली रो हमारी बन चुकी है, अब दूसरी रो बनाते हैं, रो कॉलम, तो ये आ जाएगा वन इंटू माइनस वन, फिर प्लस थ्री इंटू ज़ीरो, तो minus three into zero. Solve करेंगे इसको, ये हो जाएगा two into minus one minus two और प्लस ज़ीरो इंटू ज़ीरो तो ज़ीरो ही होता है, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। वन इंटू माइनस वन होता है माइनस वन और थ्री ज़ीरो हो जाएगा ज़ीरो, तो ये तो पूरा ज़ीरो हो जाएगा, यहाँ बचेगा केवल माइनस वन, ये आ जाएगा माइनस वन, ठीक है। ये आ गया हमारा रिजल्टेंट, तो बी ए आ गया हमारे पास ये। अब चेक करेंगे क्या इसका ऑर्डर हमारे जो हमें यहाँ से जो ऑर्डर मिल रहा है उसके साथ मैच कर रहा है। देखिए टू इंटू वन, यानी इसमें दो तो रो होनी चाहिए जो कि है और एक कॉलम होना चाहिए। तो देखिए आप दो रो है और एक कॉलम है, तो ये हमारा आंसर हमने आपसे क्रॉस चेक भी कर लिया, ठीक है। मैट्रिक्स बनेगा टू वन का। तो ये हो गया कुछ। अच्छा एक चीज़ और, अब इसमें बी ए हमने फाइंड कर लिया, बोल रहा है ए बी एग्जिस्ट करता है, तो ए बी के लिए चेक करेंगे। सबसे पहले ए का हम ऑर्डर लिखेंगे, ए का ऑर्डर है टू बाय वन, दो रो एक कॉलम। बी का ऑर्डर लिखिए, दो रो दो कॉलम। तो देखिए सेंटर पोजीशन की ये डिजिट मैच कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, तो ए बी एग्जिस्ट नहीं करता, A B is not possible. क्यों? Because rows sorry columns of A is not equals to rows of B. Okay, ये हो गया क्वेश्चन फोर कंप्लीट। अब करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, पढ़ते हैं क्वेश्चन फाइव। आपको यहाँ पर दो मैट्रिक्स दिए हैं ए और बी, और आपसे पूछ रहा है डज ए बी एग्जिस्ट, क्या ए बी पॉसिबल है, और आपके रिजल्ट का आपसे रीज़न भी पूछ रहा है। फिर बोलता है डज बी ए एग्जिस्ट, क्या बी ए पॉसिबल है, और उसका भी रीज़न आपसे पूछ रहा है, जो भी हाँ ना आप आंसर देंगे, ठीक है। तो शुरू करते हैं। आपको यहाँ पे ए बी और बी ए फाइंड नहीं करना है, केवल उसने आपसे पूछा है कि एग्जिस्ट करते हैं या नहीं करते, तो हम केवल इनका ऑर्डर चेक कर लेंगे, मल्टीप्लिकेशन की पॉसिबिलिटी चेक कर लेंगे। ओके, तो सबसे पहले आप लिखेंगे A B, A part. A B में ऑर्डर देखिए ए का टू बाई टू का है, इसमें दो रोज हैं और दो कॉलम है।
और बी का देखिए ये है थ्री रोज और सिंगल कॉलम, तो थ्री बाय वन, इसका ऑर्डर बना थ्री बाय वन का। सेंटर पोजीशन में जो डिजिट है मैच नहीं कर रही है, तो बोलेंगे so that A B doesn't exist. क्यों? Because number of columns in A is not equals to number of rows in B. ये इसकी वजह, ठीक है। अब ए पार्ट हो गया, बी पार्ट चेक करते हैं। पहले बी का ऑर्डर लिखिए, बी का ऑर्डर है थ्री बाय वन और ए का ऑर्डर है टू बाय टू। फिर से मैच कीजिए सेंटर पोजीशन को, ये वन टू ये मैच नहीं कर रहे हैं, so that B A doesn't exist या इज नॉट पॉसिबल भी लिख सकते हैं आप। और वजह क्या है? सेम वही वजह है, because number of rows, number of columns in B is not equals to number of rows in A. B में जो ये रो और कॉलम होता है, आपको पता है ऑर्डर में सबसे पहला जो होता है वो रो होता है और सेकंड जो डिजिट होता है वो कॉलम होता है। तो बी का कॉलम ए के रो से मैच नहीं कर रहा, इसलिए ये भी पॉसिबल नहीं। ओके, तो ये हो गया क्वेश्चन फिफ्थ भी हमारा कंप्लीट। तो आज के वीडियो में इतना ही करते हैं और नेक्स्ट वीडियो में करेंगे इसके आगे के क्वेश्चन। Thank you.